चार पिस्टल के साथ दो आरूपी ग्रिफता लालवरा पुलिस को मिली बड़ी सफल था बैरिगेट तोड़कर भाग रहे है आरूपियों के पीछा कर पकड़ा रोकोटों का वियान गंतरगत बगेर मास्क की घुमने वालों पर लगाया गया जुर्माना और वान विभात क्योडन दस्ते ने इमारती रखड़ी का वैद परिवहन करने पर जब्त किया ट्रेक्टर नमस्कार बालाखट लाइव के इस बुलिटिन में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आकाश अब देखते हैं खबरीन स्थार से लालबरा थाना पुलिस ने मुगबिर की सूचना पर चार पिस्टल जब्त कर दो आरोपी को ग्रिफतार किया है पकड़े का आरोपियों में वाड नमबर साथ बईहर चौकी निवासी शेक मुहमत इरशाद चंगेरा थाना राय पलेरी हाल मुकाम वाड नमबर चार फ्रें और कहीं कोई वारदात में सनलिकता है पाई गई है पसर क्या लग रहा है जैसे चार पिस्टोल एक साथ एक ही जगह भी बिलना नहीं बड़ी घटना हो सकती थे वाला जिले में यह सप्लाइ के लिए ला रहा है सर कहां से ला रहा है ता ऐसा कुछ बताया है नहीं अब इस तान सरकांसे ग्रफटर के यह जो है कटनजरी रोट में नाला के पास एक मोटर साइकल लग पूरा ग्राम से पास सरे किस रूट से आ रहा है थे यह इस इसके पहले मामने इसके पहले पकड़े गए हैं पर इतनी बड़ी बड़ी बरमत की पहले बार इस पूरी कारवाई में थाना प्रहारी लाल वर्दा लगना थालगत कर दूए उपन रिक्षप मंदहे लहारे यह आईजी आफिस में पदस्त हैं इनके पास ही सुचना मुली थी और थाना इस्टाप काफी बल जो रहा है और आईजी साब कार्या लेका बल भी इसने सांब अब इनको ग्रफतार करके इनको नहीं बेजा जा रहा है और इसको पुलिस इमाट लिया जा रहा है बगेर मास्क के पाए गए लोगों से जर्वाना वसूला गया और उन्हें मास्क का वित्रण भी किया गया इस दोरान आम जिन को सला दी गई कि वह बगेर मास्क के घर से बाहर न निकले और सारजने के स्थलूपा सोशल डिस्टेंसिंग का पालंग करना होगा वन विभा क्योडन दस्ता ने 25 मार्च को बालाखाट से उनी मार्क पर ग्राम पाथर साही में विभिन प्रजाथी की कास्ट का वैद परिवहन करते हुए पाए जाने पर ट्रेक्टर को जब्त कर लिया है विगत कई दिनों से दक्षिन, वनमंडर, वालाखाट, अंतरगत, वन परिशेतर, लालवर्रा के अंतरगत, विभिन प्रजाथी के कास्ट का वैद दुरूप से परिवान होने के सूचना मिल रही थी बुलिटन वक्त उलाग शोड़े से ब्रेक का जल्दा चरूँगे सेव रिवर फांडेशन के माध्यम से यवाँ ने जिले की नदियों को बचाने का संकल्प लिया फांडेशन के पतधिकारियों ने लोगों से गर्मी के दिनों में जल की समस्या को देखते हुए जल बचाने और नदियों को सवच रखने और उनका संदेश दिया इस समद में सेव रिवर फांडेशन के अध्यक्ष राहुल सिंग बैस ने बताया कि बालाखाट की नदियों में हो रहे अवैद उत्खनन को कम किया जाए और रेट का उत्कानन केबल बालाखाट में हो रहा हैं निर्मान के लिए हिए जिल्ए बाहर रहे माँडिशन के मात्यम से जिली की जंता को और यहां के परिशासन को जगाना चाहते हैं आज हमारा पहला प्रयास है कि जो हमारी नदिया हैं जो हमारे बालागाट की धरोवर है जिसके पीछे सभी का जण जीवन उसी से जुड़ा हुआ है हम चाहते हैं कि इसको सच रखा जाए इसको निर्मल रखा जाए और इसको बचा के सहीज के रखा जाए उस उद्देश से आज हमने यह foundation का कटन किया है और आज इसका पहला प्रयास है यहां पर जो नदी की नारे आके हम यहां की सफाई को कर रहे हैं और यहां पर जो अभी जो पिछले सालों से और अभी जो नदी में जो बदलावा आए हैं उसकी और प्रशासन का ध्यानाक्रशित करना करें। जैसे कि देखने में आ रहा है, पिछले के पिछले वर्ष 2019 की गर्मी में वेंगंगा नदी की धारा सूप चुकी। उसके बाद 2020 में अच्छी बारिश होने करें, अभी तो बहुत अच्छी इस्तिती है नदी में, लेकिन जब धारा सूप गई उस दिशा में ना प्रशासन ने कुछ काम किया है, ना हमारे शहर की और जिले की जनता ने कुछ काम किया है। तो हम चाहते हैं कि सभी अब राजनीतिक दल हो, चाहे प्रशासन हो, सब अपने अपने शहर को बचाने के लिए और राजनीती से उपर उठकर आज हमको नदी के लिए कुछ करना पड़ेगा, नहीं तो इस्तिती बहुत ही भायावा हो जागी भाविश्य। किरनापुर के इस्तित बस्टेंड में गुरुवार को राश्टी इश्याय उन्मूलन कारेक्रम के तहत में करनाटक का अजनकर लोगों को जावरुक किया गया। जिला स्वास्त समीती बालाखाट के दौरा जन्हित में 25 मार्थ को शाम 7 बजे समीती की सदस्थ से अनिल भोप्चे गोलू में शाम के दौरा टीवी रोग का अपचार करा कर इस रोग से बचने का संदेश दिया गया। जिला स्वास्त समाज में तीवी के नए संक्रमन को रोकने के लिए ये कारिक्रम किये जा रहे हैं। जिसमें ग्राम के कहीं चौप पर कहीं बस इस्टेल में जहां पर भी लोग उपस्तित हो सके। ऐसी जगह प्रियास नुकर नाटक दल खारा के सबस्यों दुआरा गीत संगीत के माध्यम से लोगों को इकत्रित किया जाता है। और भूक संदेश जो की टीवी क्या है। टीवी किनकिन कारणों से फैलती है। टीवी के क्या लच्छन है। इसके बचाव क्या है। कौन-कौन से सावधानिया बरतना चाहिए। टीवी बीमारी क्यों खतरनाख है। सामुदाइक स्वास्केंद्रपर जो डीमसी सेंटर होता है। उसमें जो डाट्स दवाई दी जाती है। जो कोर्स होता है वो कैसे लेना चाहिए। डाट्स प्रोवाइडर जिसकी निगरानी में टीवी से जो पेसें होता है। टीवी संक्रमित पेसें वो छे महना तक दवाई खाके सुधर जाता है। यह जानकरिया दी जाती है। वन परिशेतर उत्तर लामता अंतरगत कक्षक्रमांग 1271 वन परिशेतर गुडरू से यह मामला प्रकाश में आया है। कि दौर मामला पंजीबत कर विवेचना में दिया क्या है।